कश्मीर घाटी में आतंकी कार्रवाई के इतिहास में साल 2018 सुनहरे अक्षरों में लिखा जाएगा, क्योंकि इस वर्ष पिछले वर्षों के मुकाबले कई अधिक आतंकी मौत के घाट उतार दिए गए, जिनमें कई खूंखार आतंकी और उनके कमांडर शामिल हैं। कश्मीर घाटी में सक्रिय आतंकियों को अब आम नागरिकों का समर्थन भी कम मिलने लगा है, जो आतंकियों की मौत की एक बड़ी वजह बन चुका है। और यही वजह है कि आतंकी अब रिहायशी इलाकों की जगह जंगलों में बनी गुफाओं और सुरंगों में रहने को मजबूर हो रहे हैं। चिंता की बात यह भी है कि आतंकियों की मौत के साथ कश्मीर घाटी में पत्थरबाजी की घटनाओं में भी इस वर्ष बढ़ोतरी हुई है। आंकड़ों पर नजर डालें तो वर्ष 2018 में 750 से ज्यादा पत्थरबाजी की घटनाएं हुई हैं। इस वर्ष सुरक्षा बलों ने कश्मीर घाटी में 240 से अधिक आतंकियों को ढेर किया है, जबकि सुरक्षा एजेंसियों की माने तो कश्मीर घाटी में अभी भी 250 से अधिक आतंकी सक्रिय हैं। इस वर्ष आतंक के खिलाफ लोहा लेते हुए 80 से ज्यादा सुरक्षा बल शहीद हुए, जबकि सुरक्षा बलों के साथ हिंसक झड़पों में करीब 40 आम नागरिक मारे गए। पिछले वर्षों के आंकड़ों पर नजर डालें तो साल 2016 में करीब 150 आतंकी मारे गए थे, जिसके बाद साल 2017 में ये आंकड़ा बढ़कर 200 हो गया। ऑपरेशन ऑल आउट के तहत आतंकवादियों के खिलाफ की जा रही कार्रवाई से आतंकवादियों में खौफ तो है, लेकिन दूसरी ओर आतंक की राह थामने वाले घाटी के भटके हुए युवाओं की संख्या भी इस साल बढ़ी है। साल 2017 में जहां 128 युवाओं ने बंदूक थामी थी, वहीं साल 2018 में अब तक 190 से अधिक युवा आतंक की राह को अपना चुके हैं। एक के बाद एक मरते आतंकी और सुरक्षा बलों द्वारा इनके हथियारों के जखीरों की धरपकड़ से ये सुनिश्चित हो गया है कि आने वाले साल 2019 में सुरक्षा एजेंसियों ने कश्मीर में आतंकवाद की कमर तोड़ने की ठान ली है।